सुप्रभात प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी का कक्षा आठवीं हिंदी विषय में स्वागत है। आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक मेधा के पाठ दो मोरो वाला स्कूल नामक कहानी को पढ़ेंगे तथा समझेंगे। यह कहानी मानव का पक्षियों के प्रति अपनापन के बारे में है। इसे श्री प्रकाश मनु ने लिखा है। प्रकाश मनु जी का जन्म 12 मई 1950 को उत्तर प्रदेश के शिकोहाबाद में हुआ था। ये बाल पत्रिका नंदन के संपादक भी रहे हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ हाथी का जूता, गोलू भाग घर से, भुलक्कड़ पापा आदि हैं। मनु जी ने अपनी कहानी मोरों का स्कूल में बताया है कि पशु पक्षी भी हमारी तरह ही जीव हैं, प्राणी हैं, उनमें भी समझ होती है, वे भी अपनापन दिखाते हैं। इसी भावना से ओतप्रोत इस कहानी को हम पढ़ें और समझें। देखिए, अब शुरू करते हैं अपन इस कहानी को। तानिया कंधे पर बस्ता टांगे हुए मम्मी के साथ स्कूल पहुँची तो देखा कि एक दो नहीं, पूरे चार मोर एक पेड़ के नीचे खड़े हैं। बच्चे दूर से उन्हें देख रहे थे और प्रसन्न हो रहे थे। आरती मैडम ने बच्चों को देखा तो पास आकर कहा, अरे, यहाँ क्या कर रहे हो? चलो सब अपनी अपनी कक्षा में। आरती मैडम की बात पूरी होने से पहले ही सारे बच्चे एक साथ चीखे, मैडम, वो देखिए मोर। एक साथ चार चार मोरों को देखकर आरती मैडम को भी बड़ा अचरज हुआ। अचरज माने आश्चर्य। उन चारों मोरों को एक साथ देख करके आरती मैडम को भी बहुत आश्चर्य हुआ। तब तक स्कूल के चपरासी राधे लाल ने पास ही थोड़े दाने लाकर बिखेर दिए थे। मोरों को शायद भूख लगी थी। चपरासी ने दाने क्यों बिखेर दिए थे? क्योंकि उसको लगा कि मोरों को शायद भूख लगी थी। वे झट से वहाँ आ गए और मज़े से खाने लगे। अच्छा अब चलो अपनी अपनी कक्षा में। इतनी भीड़ देखकर मोर कहीं भाग न जाएँ, आरती मैडम बोली। आरती मैडम बच्चों से क्या बोली? चलो बेटा सब अपनी अपनी कक्षा में जाओ और इतनी भीड़ देखेंगे ना तो मोर भाग जाएँगे।
हाँ हाँ चलो, बच्चों ने एक दूसरे से कहा। पर कक्षा में जाते हुए भी वे मुड़ मुड़कर मोरों को ही देख रहे थे। क्यों देख रहे थे? क्योंकि मोर उनको बहुत अच्छे लग रहे थे और मोरों को देखकर बच्चे बड़े खुश हो रहे थे। और सचमुच जो बच्चों ने सोचा था वही हुआ। मोर जो उस दिन आए थे, रोज आने लगे। ऐसा सिलसिला लगभग पंद्रह बीस दिनों तक चलता रहा। यह इतनी निराली घटना थी कि इसे देखते ही देखते पूरे स्कूल का माहौल बदल गया। बच्चे इतने उत्साहित थे, मानो उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा खजाना मिल गया हो। बच्चे बड़े खुश थे, है ना? जब उन्होंने देखा कि रोज मोर वहाँ आ रहे हैं, पंद्रह बीस दिनों तक उन्होंने देखा कि रोज मोर आ रहे हैं तो उन्हें इतना, इतनी खुशी मिली कि बस पूछो मत। आनंद सर बच्चों से बहुत प्यार करते थे। वे स्कूल के प्रधानाचार्य थे। जब बच्चे इतने प्रसन्न थे तो वे भला कैसे प्रसन्न न होते? तो बच्चों को देखने कौन आए? उनके प्रधानाचार्य, प्रिंसिपल को हिंदी में प्रधानाचार्य कहते हैं, और उनका नाम क्या था? आनंद सर। वे बच्चों को बहुत प्यार करते थे। तो बेटा हमने यहाँ तक इसको पढ़ा है, इस पुस्तक वाचन किया है इसका, है ना? और अब अपन लघु प्रश्नोत्तरी के माध्यम से इस कहानी का इतना भाग समझेंगे, है ना? तानिया किसके साथ स्कूल पहुँची? तानिया अपनी मम्मी के साथ स्कूल पहुँची। वहाँ उसने क्या देखा? वहाँ उसने चार मोर एक साथ पेड़ के नीचे खड़े देखे। आरती मैडम कौन है? आरती मैडम शिक्षिका हैं, टीचर हैं, मैम हैं। उन्होंने बच्चों से क्या कहा? उन्होंने बच्चों से कक्षा में जाने को कहा। और उसके आगे क्या होता है बेटा? आरती मैडम को आश्चर्य क्यों हुआ? आरती मैडम को आश्चर्य चार चार मोरों को एक साथ देखने के बाद हुआ कि अरे, चार मोर एक साथ हैं। स्कूल के चपरासी का नाम क्या है? स्कूल के चपरासी का नाम राधेलाल है। राधेलाल ने मोरों के लिए क्या किया? राधेलाल ने मोरों के लिए दाने बिखेर दिए। आरती मैडम ने बच्चों से कक्षा में जाने को क्यों कहा?
आरती मैम ने बच्चों से कक्षा में जाने के लिए इसलिए कहा, उनको लगा कहीं ऐसा ना हो मोर इतनी भीड़ देखकर भाग जाएँ, है ना? अब जो मोर आए थे वे रोज आने लगे। और फिर उसके बाद क्या हुआ? सिलसिला, यह सिलसिला कितने दिनों तक चलता रहा? यह सिलसिला पंद्रह बीस दिनों तक चलता रहा। school के प्रधानाचार्य का क्या नाम था? school के प्रधानाचार्य यानी प्रिंसिपल सर का नाम था आनंद सर। आनंद सर बहुत प्रसन्न क्यों थे? आनंद सर बहुत प्रसन्न इसलिए थे क्योंकि वे बच्चों से बहुत प्यार करते थे। तो बेटा ये कहानी हमने यहाँ तक पढ़ी है, समझी है और लघु प्रश्नोत्तरी के माध्यम से हमने इसकी पुनरावृत्ति भी कर ली है। अब आपको क्या करना है, इस कहानी को उंगली लगा करके पढ़ना है और समझना है। इसके अलावा जो आपको कुछ कठिन शब्द लगते हैं, नहीं समझ में आ रहे हैं, उसको अंडरलाइन करना है और पीछे से देख के शब्दार्थ में से उन शब्दों के अर्थ को लिखना है। और और क्या करेंगे आप, इस पोर्शन में से पांच या सात प्रश्न आप बना करके अपनी रफ कॉपी में लिखेंगे और उसका उत्तर भी लिखेंगे। आज की कक्षा हमारी समाप्त होती है, बाकी का आगे का अपन बेटा कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।